साल 2020 एक पुरा दोर है या आज सापित हो गया सदी के महान शायर जिन्हें पूरी दुनिया राहत इंदोरी के नाम से जानती है उनका दिल का दोरा पढ़ने से अचानक निधन हो गया इससे पहले उन्हें COVID-19 पॉजिटिव सुबह बताया गया था आज सुबह ये ख़बर आई थी कि रहात इंदोरी साहब को कोरोना हो गया है मेडिया रिपोर्ट्स में बात सामने आई कि इंदोरी साहब के दोनों फेफडों में निमोनिया था और उन्हें कमभीर हालत में होस्पिटल लाया गया था उन्हें पताया था कि उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही है जिसके चल थे टोक्टरों ने उन्हें ICU में रखा था और उन्हें लगातार ऑक्सिजन दी जा रही थी लेगिन तमाम कोशिशों के बावजूद उनकी जान नहीं बचाई जा सकी रहत इंदोरी के बेटे ने सुभे ये जानकारी दी थी कि वो COVID-19 पॉजिटिव बाए गए है रहे दिंदोरी सहब एक अच्छे शायर और एक चत्रकार भी थे और साथ साथ वो उर्दू के प्रोफेसर भी थे उन्होंने हिंदी फिल्मों को कई बहुत बहतरीन गीत दिये हैं साथ ही साथ उनके कई ऐसे शेर हैं जो बच्चे बच्चे की जुबान पर हैं महान शायरों की अगर बात की जाए तो गालेब मीर और दाख के बाद रहा दिंदोरी का नाम बड़े ही अदब से लिया जाता है वहीं आज ना सिर्फ भारत को बलकि पुरी दुनिया को एक ऐसा नुकसान हुआ है इसकी भरपाई ना हो सकेगी एक महान शायर को इस दुनिया ने आज खो दिया है रहा दिंदोरी सहब को अरपन न्यूस की तरफ से हम शरद्धाजली देते हैं रहती दुनिया तक रहा दिंदोरी सहब को याद किया जाएगा प्रके और चुनिया जाएगा झाल झाल